नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि यदि आप हमारे रेगुलर वीडियो देख रहे हैं तो आप सभी को पता ही होगा कि कुछ दिन पहले ही हमने एक सीरीज चालू की है जिसमें आपको 2011 से लगाकर 2020 तक जितनी भी CTET EXAM हुई है उन सभी के प्राइवेट ईयर पेपर के बारे में मैंने आपको बताया था और वही सीरीज यहाँ पर चल रही है। तो यहाँ पर दो वीडियो हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं 2011 के, जिसमें बाल विकास और हिंदी दोनों के वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगे। यदि आपने नहीं देखा है तो आप हमारे Playlist में या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दोनों वीडियो को मिल जाएगी, वहाँ पर भी जाकर आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको EVS पर्यावरण के यहाँ पर 30 प्रश्न मिलेंगे। 2011 में जो एग्ज़ाम हुई थी उसमें जो प्रश्न पूछे गए थे उन सभी प्रश्नों को यहाँ पर संग्रह किया है। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूँगा, इस वीडियो का उद्देश्य मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, फिर एक बार बता रहा हूँ। इस वीडियो का उद्देश्य सिर्फ इतना ही है कि आप सभी को पता चल जाए कि किस प्रकार के CTET EXAM में प्रश्न पूछे जाते हैं और कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो CTET EXAM में रिपीट होते हैं। यदि आपने अभी तक प्रीवियस ईयर के पेपर नहीं पढ़े हैं या फिर किसी ने पढ़े भी होंगे तो उनको पता होगा कि कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो रिपीट होते हैं। तो हर प्रश्न को आपको ध्यान में देना है और उससे संबंधित जो प्रश्न बनते हैं उन प्रश्नों को भी आपको याद कर लेना है, क्योंकि कौन सा प्रश्न कब पूछ लिया जाए इसका कोई भरोसा नहीं है। ऐसा नहीं है कि इन 30 प्रश्नों में से ही पूछा जाए। यहाँ पर 2011 से लगाकर 2020 में जितनी भी एग्जाम हुई है वहाँ से कहीं से भी प्रश्न उठाया जा सकता है अगले एग्जाम में। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, एक एक प्रश्न को समझिएगा। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि आपने हमारे ऐप्स TET SUCCESS को डाउनलोड नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाकर ऐप्स को डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर आपको CTET और अन्य TET EXAM के प्रीवियस ईयर पेपर व्याख्या सहित मिल जाएंगे। साथ ही साथ आपको 15,000 से ज़्यादा क्वेश्चन भी मिल जाएंगे अलग अलग सेक्शन में। तो जाकर हमारे ऐप्स को डाउनलोड कर लीजिएगा, अपने रेटिंग दे दीजिएगा और अपना सुझाव जरूर दीजिएगा कमेंट्स के माध्यम से कि उसमें क्या क्या ऐड करने की आवश्यकता है और वहाँ ऐप्स आपको कैसा लगा। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, दत्त कार्य के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। यहाँ पर आपको दत्त कार्य के संबंध में बताना है कौन सा कथन सही है। चारों विकल्पों के माध्यम से आपको आंसर देना है। देखिए यहाँ पर मैं चारों विकल्पों को नहीं पढ़ूंगा, ज़्यादा समय खराब होगा। चार विकल्प आप पोस्ट करके वीडियो देख सकते हैं, उसके बाद आप आंसर या तो कमेंट्स के माध्यम से या फिर अपनी कॉपी में लिख सकते हैं और अंत में हमें जरूर बता सकते हैं कि इन 30 प्रश्नों में आपको कितने नंबर आए। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा जो दत्त कार्य है वो बच्चों को सूचना खोजने, अपने विचारों का निर्माण करने और उन्हें उच्चारित करने का अवसर प्रदान करता है दत्त कार्य। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो डी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में सरल प्रयोग और निदर्शन किए जा सकते हैं। किसके लिए किए जा सकते हैं दोस्तों? पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में सरल प्रयोग और निदर्शन। यहाँ पर चारों विकल्पों के माध्यम से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा बच्चों को स्वयं सीखने के योग्य बनाने और अवलोकन कौशलों को पैना करने के लिए पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में सरल प्रयोग और निदर्शन किए जा सकते हैं। बच्चों को स्वयं सीखने के योग्य बनाने मतलब कि किसी भी ज्ञान को यदि बच्चा खुद अपने परिश्रम से या फिर बुद्धि से या फिर अपनी क्षमता से यदि उस ज्ञान को अर्जित करता है तो वहाँ उस ज्ञान को पूर्ण रूप से समझने में सक्षम होता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो बी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, दुर्गा एक गांव में रहती है और लकड़ी या गोबर के उपले का ईंधन इस्तेमाल करते हुए चूल्हे पर खाना पकाती है। पिछले तीन महीनों से उसे तेज खांसी आ रही है, इसका कारण हो सकता है। इसका कारण क्या हो सकता है? प्रश्न में पूछा गया है कि जो दुर्गा है दोस्तों वो चूल्हे पर खाना पकाती है, उसमें गोबर व उपले का ईंधन का इस्तेमाल करती है, जिससे कि उसको पिछले तीन महीनों से तेज खांसी है, तो इसका कारण क्या हो सकता है ये आपको बताना है इन चारों विकल्पों के माध्यम से। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा जलते हुए ईंधन से उत्पादित काला धुआं जो उसके श्वसन नली में जमा हो गया होगा, ये कारण हो सकता है। यहाँ पर देखिए जलते हुए ईंधन से उत्पादित काला धुआं, अब इस काले धुएं में कौन सी गैस निकलती है? तो याद रखिएगा इस काले धुएं में कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है। लकड़ी और गोबर तथा अन्य किसी भी प्रकार के जीवाश्म ईंधन को प्रयोग करने या जलने से उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है। याद रखिएगा कौन सी गैस निकलती है? कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है, जो कि हमारे शरीर के लिए हानिकारक होती है या फिर हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होती है। अगर यह लगातार प्रयोग किया जाए यदि इस गैस का, तो यह हमारे श्वसन नली में जम जाता है। याद रखिएगा यदि हम लकड़ी और गोबर तथा अन्य किसी भी प्रकार के जीवाश्म ईंधन का प्रयोग करते हैं जिसमें कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है, तो यह जो गैस है दोस्तों ये हमारे श्वसन नली में जम जाती है, जिससे कि अनेक बीमारियां होने का खतरा बढ़ जाता है। जिससे जो दुर्गा को तीन महीने से लगातार खांसी हो रही, तेज खांसी, उसका कारण कार्बन मोनोऑक्साइड गैस है जो कि उसके श्वसन नली में जम गई है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, एक विद्यालय ने राजस्थान के लिए कक्षा पाँच के बच्चों के शैक्षिक भ्रमण की योजना बनाई। भ्रमण के दौरान बच्चों से आपकी क्या अपेक्षा रहेगी? यहाँ पर आपको बताना है भ्रमण के दौरान बच्चों से आपकी क्या अपेक्षा रहेगी। यदि आप राजस्थान लेकर जा रहे हैं बच्चों को एक विद्यालय की तरफ से, कक्षा पाँच के बच्चे हैं, तो उनसे आपकी क्या अपेक्षा रहेगी ये आपको बताना है इन चारों विकल्पों के माध्यम से। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा उनसे हमें जो अपेक्षा रहेगी उन्हें ध्यान से अवलोकन करना चाहिए, टिप्पणियाँ दर्ज करनी चाहिए और बाकी बच्चों तथा शिक्षक के साथ अपने अवलोकन को बांटना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, रानी अपने घर का कूड़ा नीचे दर्शाए तरीके से दो ढेरियों में अलग करती है। यहाँ पर आप दो ढेरियाँ देख सकते हैं। पहले ढेरी में केले के छिलके, सब्जियों के छिलके और सूखी पत्तियाँ देखने को मिलेगी और दूसरी ढेरी में आपको यहाँ पर जेम्स की बोतल, सॉस की बोतल, उपयोग में लाई गई ट्यूब पेस्ट, ट्यूब और प्लास्टिक के खिलौने देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको तालिका अच्छे से ध्यान से देखना है, इसको पढ़ लेना है। उसके बाद इन चारों विकल्पों के माध्यम से आपको बताना है कि निम्न में से जो दो ढेरियाँ बनाई गई है कूड़े की, वो कौन से आधार पर बनाई गई है, कौन सा आधार आपको यहाँ पर इन चारों विकल्पों के माध्यम से दिख रहा है। तो यहाँ पर यदि हम तालिका के माध्यम से देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं केले के छिलके, सब्जियों के छिलके और सूखी पत्तियाँ, इन तीनों को आप देखें ध्यान से तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये तीनों ही अपघटित हो सकते हैं। यहाँ पर केले के छिलका हुआ, सब्जियों के छिलके और सूखी पत्तियाँ तीनों ही अपघटित हो सकते हैं, लेकिन जेम्स की बोतल, सॉस की बोतल, उपयोग में लाई गई टूथपेस्ट, ट्यूब, प्लास्टिक के खिलौने ये अपघटित नहीं हो सकते हैं। तो प्रश्न में क्या पूछा गया था? रीना ने दो ढेरियों में कूड़ा निम्न आधार पर अलग किया है। कौन से आधार पर अलग किया है? तो उन्होंने अपघटित होने वाले और अपघटित नहीं होने वाले आधार पर अलग किया है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो बी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, दोपहर के भोजन अवकाश के बाद पर्यावरण अध्ययन पढ़ाते समय आप यह पाते हैं कि बच्चे पाठ में रुचि नहीं ले रहे हैं, तो आप क्या करेंगे? तो क्या करेंगे दोस्तों, आप चारों विकल्पों के माध्यम से आपको सही विकल्प का चयन करना है। यदि दोपहर का भोजन यदि बच्चे कर लेते हैं तो उसके बाद पर्यावरण अध्ययन पढ़ाते समय यदि बच्चे पाठ में रुचि नहीं ले रहे हैं तो आप क्या करेंगे? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा पाठ को रोचक बनाने के लिए बहुआयामी बुद्धि पर आधारित दृश्य श्रव्य सामग्री का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो बी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के रूप में आप बच्चों को चिड़ियाघर ले जाने की योजना बनाते हैं। आप बच्चों को निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि करने की अनुमति नहीं देंगे? यहाँ पर आपको बताना है कि यदि आप बच्चों को चिड़ियाघर ले जाते हैं पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के रूप में, तो आप बच्चों को चारों विकल्पों के माध्यम से कौन सी गतिविधि करने की अनुमति नहीं देंगे। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा चिड़ियाघर के जानवरों के लिए बहुत सारी खाने की सामग्री ले जाने के लिए अनुमति नहीं देंगे। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो डी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, बीज अंकुरण की अवधारणा को इस तरह सबसे बेहतर तरीके से पढ़ाया जा सकता है। कौन से बेहतर तरीके से पढ़ाया जा सकता है दोस्तों? बीज अंकुरण की अवधारणा को इन चारों विकल्पों के माध्यम से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा बीज अंकुरण की अवधारणा को बीज बोने, अंकुरण के विभिन्न चरणों का अवलोकन करने और उनका चित्र बनाने की गतिविधियों को बच्चों में निष्पादित करके बेहतर तरीके से पढ़ाया जा सकता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो डी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, मीरा और दिव्या छोटी लड़कियाँ हैं। मीरा समोसे, कटलेट और डबल रोटी खाना पसंद करती हैं, जबकि दिव्या ऐसा भोजन पसंद करती है जिसमें लौह तत्व की कमी है। मीरा और दिव्या को निम्नलिखित बीमारियों में से क्रमशः कौन सी बीमारी होगी? यहाँ पर प्रश्न में पूछा गया है, दो लड़कियाँ हैं जिसमें जो मीरा है उसको समोसे, कटलेट और डबल रोटी खाना पसंद है, और जबकि जो दिव्या है वो ऐसा भोजन पसंद करती है जिसमें लौह तत्व की कमी है। तो इन दोनों जो लड़कियाँ हैं इनको कौन सी बीमारी होने की संभावना है या फिर कौन सी बीमारी होगी? तो इन दोनों को यहाँ पर मोटापा और एनीमिया जैसी बीमारी होगी। यहाँ पर देखिए मीरा समोसे, कटलेट और डबल रोटी खाना पसंद करती है, तो जाहिर सी बात है उसको मोटापा होगा। और दिव्या ऐसा भोजन पसंद करती है जिसमें लौह तत्व की कमी है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ जिसमें लौह तत्व की कमी होती है उसमें जो हीमोग्लोबिन होता है उसमें कमी आती है, या फिर कह सकते हैं कि उसके अंदर हीमोग्लोबिन की कमी हो जाएगी और उसे एनीमिया हो सकता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, नींबू साधारणतः पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी में तैरता रहता है, क्योंकि क्यों होता है ऐसा दोस्तों? जो नींबू होता है वो साधारणतः पानी में डूब जाता है लेकिन जो नमकीन होता है वो पानी में तैरता है, ऐसा क्यों होता है? इन चारों विकल्पों के माध्यम से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा नींबू साधारण पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी में तैरता रहता है, क्योंकि नमकीन पानी का घनत्व साधारण पानी के घनत्व से अधिक होता है, इसलिए नींबू साधारण पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी में तैरता रहता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो बी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, पके हुए चावल रेफ्रिजरेटर में अपेक्षाकृत लंबे समय तक परिरक्षित किए जा सकते हैं, क्योंकि क्यों किए जा सकते हैं दोस्तों? जो पके हुए चावल होते हैं वो रेफ्रिजरेटर में अपेक्षाकृत लंबे समय तक परिरक्षित किए जा सकते हैं, ऐसा क्यों? चारों विकल्पों के माध्यम से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा कम तापमान पर रोगाणु निष्क्रिय हो जाते हैं। पके हुए चावल रेफ्रिजरेटर में बाहर रखे रहने की अपेक्षाकृत अधिक समय तक ठीक बने रहते हैं, क्योंकि इसका जो कारण होता है दोस्तों वो यहाँ होता है कि कम तापमान पर चावल को खराब करने वाले रोगाणु निष्क्रिय हो जाते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो बी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, रक्त की जांच द्वारा किसकी उपस्थिति से मलेरिया की पहचान होती है? यहाँ पर आपको बताना है जो रक्त की जांच होती है, जो कि आप सभी को पता ही होगा, रक्त को निकाला जाता है, उसके बाद उसकी जांच की जाती है, उसके बाद ही आपको बताया जाता है कि आपको मलेरिया है या नहीं। तो यहाँ पर आपको बताना है कि किसकी उपस्थिति को देखकर मलेरिया की पहचान की जाती है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा, इन चारों विकल्पों के माध्यम से आपको बताना है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर है लाल रक्त कोशिकाओं में मलेरिया परजीवी की उपस्थिति से मलेरिया की पहचान होती है। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, रक्त की जांच करते समय अगर लाल रुधिर कणिकाओं में मलेरिया परजीवी पाए जाते हैं तो आपको मलेरिया हो सकता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा, लाल रक्त कोशिकाओं में मलेरिया परजीवी की उपस्थिति से मलेरिया की पहचान होती है। चलिए अगला प्रश्न है हमारा, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में अवधारणाओं को स्पष्ट करने के लिए कविताओं और कहानी कथन का प्रयोग करना उचित दिशा में बच्चों की ऊर्जा को संकेंद्रित करता है, पाठ को आनंददायक और रोचक बनाने में मदद करता है, स्थानीय एवं विश्व स्तर पर संसार की प्रकृति को खोजने और कल्पना करने की योग्यता का विकास करने में मदद करता है, या फिर बच्चों में विद्यमान भाषिक एवं सांस्कृतिक विविधता को ध्यान में रखता है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा स्थानीय एवं विश्व स्तर पर संसार की प्रकृति को खोजने और कल्पना करने की योग्यता का विकास करने में मदद करता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, किसके नेतृत्व में चिपको आंदोलन को बल मिला? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है, चाहे वो CTET EXAM हो या फिर अन्य TET EXAM हो। यहाँ प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको बताना है किसके नेतृत्व में चिपको आंदोलन को बल मिला। सुंदरलाल बहुगुणा, अमृता देवी बिश्नोई, मेघा पाटकर या फिर ए के बनर्जी। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा सुंदरलाल बहुगुणा। सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में चिपको आंदोलन को बल मिला। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जो चिपको आंदोलन है दोस्तों, ये एक पर्यावरण रक्षा का आंदोलन है और यहाँ भारत के उत्तराखंड राज्यों में किसानों ने वृक्षों की कटाई का विरोध करने के लिए किया था। याद रखिएगा, जो है आंदोलन है ये पर्यावरण की रक्षा के लिए यह आंदोलन किया गया था और यहाँ भारत के उत्तराखंड राज्यों में किसानों ने वृक्षों की कटाई का विरोध करने के लिए किया था। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, विटामिन ऐसे पदार्थ हैं जो हमारी उपापचय दर बढ़ाकर भार में कमी लाते हैं, स्वस्थ रहने के लिए दवाई के रूप में लिए जाते हैं, पेशियों का विकास करके हमें ताकतवर बनाते हैं या फिर हिंतियाजन्य रोगों से बचाव के लिए थोड़ी मात्रा में आवश्यक है। तो यहाँ पर विटामिन ऐसे पदार्थ होते हैं दोस्तों जो हिंतियाजन्य रोगों से बचाव के लिए थोड़ी मात्रा में आवश्यक है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो डी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, ग्रामीण क्षेत्रों में गाय के गोबर से झोपड़ी की दीवारों और फर्श को लीपा जाता है। क्यों लीपा जाता है दोस्तों? आपने देखा होगा ग्रामीण क्षेत्रों में कि वो गाय के गोबर से झोपड़ी की दीवार और फर्श को लीपते हैं, तो वो क्यों लीपते हैं? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा चिकना और साफ बनाने के लिए लीपते हैं। याद रखिएगा, ग्रामीण क्षेत्रों में गाय के गोबर से झोपड़ी की दीवारों और फर्श को जो लीपा जाता है उन्हें चिकना और साफ बनाने के लिए लीपा जाता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो बी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, एक किसान दानों को भूसे से अलग करना चाहता है, जिस प्रक्रिया से यह किया जा सकता है वह कहलाती, वहाँ कौन सी प्रक्रिया कहलाती है? हस्तचयन, थ्रेसिंग, निष्पावन या फिर फसल की कटाई। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा एक किसान दानों को भूसे से अलग करना चाहता है, जिस प्रक्रिया से यह किया जा सकता है वहाँ थ्रेसिंग कहलाती है। क्या कहलाती है? वहाँ थ्रेसिंग कहलाती है। यहाँ पर बी वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में पहेलियाँ शामिल करने का निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य नहीं है? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद आपको आंसर देना है। प्रश्न में पूछा गया है इन चारों विकल्पों में से कौन सा उद्देश्य नहीं है पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में पहेलियाँ शामिल करने का। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा बच्चों के मस्तिष्क को भ्रमित करना और उन्हें इस भ्रम का आनंद उठाने देना, यहाँ उद्देश्य नहीं है पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में पहेलियाँ शामिल करने का। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में पहेलियाँ इसलिए दी जाती है ताकि विद्यार्थी ने जो पाठ पढ़ा है बाद में उस पाठ का पहेलियों के द्वारा अवलोकन कर सके, इसलिए नहीं होता कि वहाँ विद्यार्थी भ्रमित हो जाए। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो डी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में बच्चों के व्यक्तिगत अनुभवों को महत्व देना शिक्षक को लाभ पहुंचाता है। क्या लाभ पहुंचाता है, इन चारों विकल्पों के माध्यम से आपको बताना है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में बच्चों के व्यक्तिगत अनुभवों को महत्व देकर शिक्षक बच्चों के अनुभव को संसार से जोड़ने और विमर्श व सीखने को बढ़ावा देने में लाभ पहुंचाता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो डी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, बच्चों को विभिन्न प्रकार के ईंधनों से परिचित कराने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए या फिर वो क्या कर सकता है, इन चारों विकल्पों के माध्यम से आपको बताना है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा बच्चों को विभिन्न प्रकार के ईंधनों से परिचित करने के लिए शिक्षक एक लघु फिल्म दिखाने के साथ खाना पकाने के लिए इस्तेमाल होने वाले संभावित ईंधन के प्रकारों पर बच्चों के साथ चर्चा कर सकता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, मानचित्र पढ़ने के लिए आवश्यक कौशल में शामिल है। क्या है दोस्तों आवश्यक कौशल में शामिल मानचित्र पढ़ने के लिए? इन चारों विकल्पों के माध्यम से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा जो मानचित्र पढ़ने के लिए आवश्यक कौशल में शामिल है वो स्थान, दूरी और दिशाओं की सापेक्ष स्थिति को समझने की योग्यता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, यहाँ देखा गया है कि पाचन क्रिया बाहर की अपेक्षा आमाशय के अंदर अधिक तेजी से होती है, क्योंकि ऐसा क्यों होता है कि पाचन क्रिया बाहर की अपेक्षा आमाशय के अंदर अधिक तेजी से होती है? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा क्योंकि आमाशय के अंदर भोजन का जो मंथन होता रहता है जिससे उनकी सतह का क्षेत्रफल बढ़ जाता है और एंजाइमों की जो क्रिया है वो तेज हो जाती है। इससे पाचन की क्रिया बाहर की अपेक्षा आमाशय के अंदर अधिक तेजी से होती है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में रेलवे टिकट का एक नमूना दिखाने का क्या तात्पर्य है? यहाँ पर आपको बताना है क्या तात्पर्य है पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में रेलवे टिकट का एक नमूना दिखाने का। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा बच्चों को वास्तविक जानकारी से अंतःक्रिया करने का अवसर देता है, साथ ही अवलोकन की कुशलता का भी विकास करता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का उद्देश्य नहीं है? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद आपको आंसर देना है। प्रश्न में पूछा गया है इन चारों विकल्पों में से वो कौन सा कथन है जो प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का उद्देश्य नहीं है? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा बच्चों पर आकलन के लिए शब्दावली और परिभाषाओं का बोझ डालना प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का उद्देश्य नहीं है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो डी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, और इस प्रश्न को तो आपने काफ़ी बार पढ़ा होगा। भैंस की पीठ पर अक्सर बगुला या फिर ईग्रेट पक्षी बैठा दिखाई देता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बगुला घास में पाए जाने वाले कीट खाता है, इसलिए भैंस की पीठ पर बैठकर खाना पसंद करता है। उड़ने के बाद थोड़ा आराम करता है या फिर भैंस की पीठ पर परजीवी कीट खाता है। तो आपने अक्सर देखा होगा भैंस की पीठ पर बगुला बैठा होता है, तो वो क्यों बैठा होता है? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा कि वहाँ भैंस की पीठ पर परजीवी कीट खाता है, इसलिए भैंस की पीठ पर आपको अक्सर बगुला पक्षी बैठा दिखाई देता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो डी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक विद्यालय में पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का उद्देश्य निरूपित है? यहाँ पर आपको बताना है चारों विकल्पों के माध्यम से कि कौन सा कथन है जो प्राथमिक विद्यालय में पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का उद्देश्य निरूपित करता है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा विद्यालय में बच्चों के अनुभवों को बाहरी दुनिया से जोड़ना पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का उद्देश्य निरूपित करता है प्राथमिक विद्यालय में। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, क्वथन और वाष्पीकरण में अंतर है। यहाँ पर आपको इन चारों विकल्पों के माध्यम से क्वथन और वाष्पीकरण में अंतर बताना है, क्या होगा। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा वाष्पीकरण किसी भी तापमान पर हो सकता है जबकि क्वथन नहीं। याद रखिएगा जो वाष्पीकरण है वो किसी भी तापमान पर हो सकता है जबकि जो क्वथन है ये केवल 100 डिग्री सेल्सियस पर ही हो सकता है। तो इस बात का ध्यान आपको रखना है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सी वाला रहेगा। तो चलिए अगला प्रश्न है हमारा, एक पुरुष जिसका रक्त ओ है एवं ए रक्त समूह वाली स्त्री से शादी करता है, उसके पहले बच्चे के रक्त समूह ओ होने की संभावना कितनी? यहाँ पर आपको बताना है कितने प्रतिशत संभावना है उसके पहले बच्चे के रक्त समूह ओ होने की, पचहत्तर, पचास, सौ या फिर पच्चीस प्रतिशत। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा पचास प्रतिशत। एक पुरुष जिसका रक्त ओ है, एक ए रक्त समूह वाली स्त्री से शादी करता है, उसके पहले बच्चे का जो रक्त समूह है वो ओ होने की संभावना पचास प्रतिशत है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो बी वाला रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, टूटता तारा या फिर उल्का है क्या है दोस्तों? एक समान गति से चलने वाला तारा है, एक चमकता पिंड जो वायुमंडल में एक समान गति से चलता है, एक तारा जिसके एक सिरे पर पूंछ होती या फिर उल्काफ जो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही आग पकड़ लेता है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा टूटता तारा एक प्रकार का पिंड होता है। याद रखिएगा जो टूटता तारा होता है वो एक प्रकार का पिंड होता है जो बहुत तेज गति से वायुमंडल में प्रवेश करता है और वायु में घर्षण बल लगने के कारण आग पकड़ लेता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो डी वाला रहेगा। चलिए अगला और लास्ट प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर आकलन में शामिल होना चाहिए। किसको शामिल होना चाहिए दोस्तों? प्राथमिक स्तर पर आकलन में इन चारों विकल्पों के माध्यम से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा शिक्षक द्वारा सतत और असंरचनात्मक तरीके से किए गए अवलोकन को बच्चों और अभिभावकों के साथ बांटना प्राथमिक स्तर पर आकलन में शामिल होना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो बी वाला रहेगा। और यहीं पर हमारे जो तीस प्रश्न थे, जो आज का प्रीवियस ईयर पेपर था 2011 का, जिसमें आज हमने पर्यावरण अध्ययन के तीस प्रश्न लिए थे और आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से बताइएगा। अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक हमारे ऐप्स TET SUCCESS को डाउनलोड नहीं किया है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, जाकर ऐप्स को डाउनलोड कर लीजिएगा, अपनी रेटिंग दे दीजिएगा और अपना सुझाव जरूर दीजिएगा कमेंट्स के माध्यम से कि वहाँ ऐप्स आपको कैसा लगा। तो जल्दी ही दोस्तों एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं, जब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।